हेलो फ्रेंच दिस इस यूर होस्त रचित पंखाल आज हमारी वीडियो का टॉपिक है कि जो आपके डॉग में यह किसी की भी डॉग में लैग बेंडिंग की दिक्कत आ जाती है उसको कैसे ठीक करें और वो क्यों होती है सबसे पहले मैं बता जेता हूं मेरे पास एक रोटव में जो हमारे घर के फ्लोर्स होते हैं वह स्लिपरी होते हैं क्योंकि जादा तर उसमें मार्बल या टाइस होती है और जो डॉपर तरीके से बैलेंस नहीं कर पाते इस वजह से वह पैर टेडिया रखते हैं तो इसलिए उनकी लैग बेंडिंग की प्रोग्लम जादा बढ़ तो ऐसे ही मेरे डोग के साथ हुआ मेरे डोग का रीजन यह था कि फ्लोर वाली दिक्कत थी उसको तो भई उसका क्या हमने क्यों कैसे करा उसे वह अप 90% क्यों हो चुका है डोक्टर से भी मैंने रिक्मेंडेशन ली कि कैसे उसे ठीक करें तो फिर आप अपने डोग को जित यहां कराओ जो खेलता है ना कोशिश करो कि वह वहां पर ही खेले जिसलिए पार्क है यहां पर ज्यादा टाइम स्पेंड करें एस कंपेर टू जो फ्लोर से आपके घर के और जहां पर वह सोते हो वहां पर आप मैट भीचा दो या को बड़ा गदा भीचा दो जैसे कि मैंन लेके जाते हैं और जो बहुत जरूरी आपके डोग के लिए ग्राउंड में फुल दोडाते हैं उसे कि वह पैर सिद्धे रखे और अब उसकी 90% वह इंप्रूव हो चुका है इस चीज में तो सिंपल सी बाशा में यह है वही कि आप अपने डोग को ना ज्यादा देखो य कि उसकी लाग बेंडिंग की प्रोग्लम ठीक हो जेए हुआ हुआ है इसको जितनी देर जितनी बार नी फैंकते हैं यह वहाँ से उठाके यहां में बेट जाता है इसमें यह एपनी जेगा महा रखी है जाता है यहां से बेट ज़ता है और उसके बाद फिर वहां से लेकर आया तो भी यही बेट एगा रिस जाइड से लेकर आया तो भी यही बेट पर जाता है मेरे को भी मेरे को भी सांचट गए इसको तो चल नहीं तो में इसके बाद ये इसको हर रोज ये बागता है अब तो चल नहीं जाता है ये इसको हर रोज ये बागता है अब ठीक है इसको ग्रोथ भी सही है डेखता भी सही है इसका बोज़त आपनी ठीक है इसके बीपर झाल